नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Inspire अवार्ड भरने में क्या क्या समस्याएँ आती है और उन समस्याओं का समाधान क्या है। दोस्तों, Inspire अवार्ड से संबंधित मैंने कई प्रकार के वीडियो बनाए हैं, लगभग सभी वीडियो मैंने बनाए हैं जो आपको चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर मिल जाएँगे। और यदि आपको किसी भी प्रकार की हेल्प चाहिए तो आप मेरे को कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं आपकी Inspire अवार्ड से संबंधित पूरी सहायता करूँगा। आप देख रहे हैं Star Science चैनल और यदि आपने अभी तक मेरा चैनल Star Science सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी दबाएँ ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुँच सके। तो दोस्तों, Inspire अवार्ड भरने में बहुत से लोगों को जब वहाँ पे बच्चों के एप्लीकेशन फॉर्म हम सबमिट करते हैं तो वहाँ पे समस्या आती है, तो उस समस्या के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो बहुत से दोस्त कह रहे थे कि सर सबमिट करने के बाद में होम पेज आ जाता है, तो इस समस्या के समाधान मैं आपको अभी बताता हूँ। कई लोगों ने मेरे को कमेंट में कहा है कि बार बार लॉग आउट हो जाता है, सबमिट नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों, इसके लिए आप एक काम करें, इसके लिए आप सारी इन्फॉर्मेशन एक बार चेक करें, कहीं आपने कोई इन्फॉर्मेशन, कोई जानकारी खाली तो नहीं छोड़ दी है। सभी भाग आपको भरने होते हैं, कोई भी जानकारी यदि आप खाली छोड़ दोगे तो वो सबमिट नहीं होगा और लॉग आउट हो जाएगा, तो इससे बार बार आपको समस्या आती है। साथ ही आप यदि सिनॉप्सिस लिखते हो तो सिनॉप्सिस केवल इंग्लिश में लिखोगे, हिंदी में सिनॉप्सिस लिखोगे तो भी आप बार बार लॉग आउट हो जाओगे, सबमिट नहीं हो पाएगा। और यदि आपने सिनॉप्सिस में कोई स्पेशल कैरेक्टर जैसे एंड का सिंबल है, डॉलर का है, डैश है, स्लैश है आदि कई प्रकार के दोस्तों सिंबल होते हैं, ये सिंबल भी आपको उसमें नहीं डालने हैं। यदि आप किसी भी प्रकार का सिंबल उसमें यूज़ करते हो तो भी आप सबमिट नहीं कर पाओगे, बार बार लॉग आउट हो जाएगा। उसमें आप डॉट और कोमा के अलावा और किसी भी प्रकार के सिंबल का यूज नहीं करें, वरना वो सबमिट नहीं होगा, बार बार लॉग आउट हो जाएगा और इसके लिए आपको बहुत सारी समस्याएं आएगी। तो तीन चीज़ें दोस्तों मैंने बताई है। एक तो आप सारी जानकारी दें, यदि कोई भी आप खाली छोड़ दोगे तो भी सबमिट नहीं होगा। सिनॉप्सिस आप हिंदी में लिखोगे तो भी सबमिट नहीं होगा, बार बार लॉग आउट हो जाएगा, आपकी परेशानी बढ़ जाएगी। और तीसरा, सिनॉप्सिस में किसी भी प्रकार के सिंबल्स का यूज आप नहीं करें, उसमें डॉट और कोमा के अलावा अन्य सिंबल्स का यूज आप नहीं कर सकते और सारी जानकारी आपको उसमें भरनी है तो ही सबमिट हो पाएगा, वरना बार बार वो लो आपको लॉग आउट कर देगा और आपकी समस्या बढ़ती जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, देखते रहिए Star Science चैनल।